हेलो my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल BTEUP Study Point में स्वागत है। दोस्त, Biology से जो आपकी क्लासेस चल रही थी पोषण Nutrition, दोस्त पिछले हमने एक क्लासेस में बहुत ही अच्छी तरीके से टॉपिक को कंप्लीट कराया। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्त वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, उसी के आगे से कंटिन्यू करेंगे। पिछले क्लासेस में दोस्त हमने देखा था फूड से रिलेटेड आपको ढेर सारी चीज़ें मैंने बताया था, कंपोनेंट्स ऑफ फूड के बारे में बताया था, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में बताया था दोस्त, टाइप ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में बताया था, ठीक है, भोजन में कैसे आपके पाए जाते हैं कार्बोहाइड्रेट्स, ये सभी चीज़ें मैं आपको पिछले के एक क्लासेस में बताया था। अगर दोस्त आपने मिस कर दिया है तो नीचे दोस्त डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, वहाँ से जाके दोस्त आप एक एक वीडियो को बहुत ही अच्छी तरीके से देख सकते हैं। भोजन के बारे में दोस्त हमने बताया था, इसके अवयव कौन-कौन से होते हैं, आपका कार्बोहाइड्रेट्स, वसा, प्रोटीन, खनिज लवण, विटामिन, जल और मोटा चारा, इन सभी के बारे में हम यहाँ से डिटेल्स के बारे में बात कर रहे थे। हमने कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में कंप्लीट कर लिया। आज के इस वीडियो में दोस्त हम बात करेंगे वसा, ठीक है, वसा बात करेंगे दोस्त, उसके बाद प्रोटीन, खनिज लवण, विटामिन, जल और मोटा चारा, सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा दोस्त। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको वसा, प्रोटीन, खनिज लवण और विटामिन से रिलेटेड, मे बी नेक्स्ट आपका जो वीडियो आएगा वो आपका विटामिन से रिलेटेड होगा, ठीक है, वो सारी चीज़ें आपको उसमें देखने को मिलेंगे। खनिज लवण तक आज आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा सारा टॉपिक इसी वीडियो में। तो वीडियो को दोस्त एंड तक बने रहिएगा और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्त, ताकि आने वाली हर एक वीडियो का इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। चलते हैं दोस्त अपने टॉपिक पे। हमारा फर्स्ट आपका टॉपिक है फैट्स, ठीक है, वसा। तो वसा के बारे में दोस्त जान लेते हैं। वसा आपका वसी अम्ल और ग्लिसरॉल से बना एक यौगिक होता है जो कि कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का बना होता है, ठीक है। वसा में आपका अत्यधिक कैलोरी होती है और ये आपका आवश्यक वसा अम्लों के मुख्य स्रोत से आपका मिलता है इसमें, ठीक है। एक ग्राम वसा के ऑक्सीकरण द्वारा हमें सैंतीस किलो जूल या अगर बात करें नौ किलो कैलोरी ऊर्जा हमें प्राप्त होती है। कितने? एक ग्राम वसा से, ठीक है। ये जल में आपका अविलेय होता है और एसीटोन, बेंजीन, क्लोरोफॉर्म आदि में आपका विलेय होता है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट है, नोट करते हुए चलिएगा दोस्त, ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। एक ग्राम वसा के ऑक्सीकरण द्वारा हमें सैंतीस किलो जूल या हमें नौ किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। ये आपका जल में विलेय हो, अविलेय होते हैं और किसमें, एसीटोन, बेंजीन, क्लोरोफॉर्म आदि ये सभी में क्या होते हैं, विलेय होते हैं वसा।
यह आपका कोशिका द्रव्य, कोशिका कला आदि में मुख्य रूप से आपका पाया जाता है जो वसा होता है। ठीक है, अगर जंतु वसा की बात करें, जंतु वसा अर्ध ठोस होती है, जबकि वनस्पति वसाएं आपका तरल रूप में होती है अथवा उसे हम तेल कहते हैं। ठीक है, वसा का हाइड्रोलिसिस लाइपेज एंजाइम द्वारा छोटी आंत में होता है। ठीक है, तो वसा से रिलेटेड जो चीज़ें पॉइंट है उसको दोस्त नोट करते हुए ही चलिएगा। यहाँ पे Nutrition, पिछले हमने जंतु जगत का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल किंगडम के बारे में भी दोस्त हमने वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बताई थी। सारी चीज़ दोस्त आप नोट करते हुए ही चलिएगा। उसमें दोस्त पीडीएफ के लिए बहुत से स्टूडेंट यहाँ पे कमेंट कर रहे थे, तो पीडीएफ आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए दोस्त, आपको वहाँ से मिल जाएगा। टेलीग्राम पे सिंपल सा दोस्त आपको सर्च करना है BTEUP study point search करेंगे दोस्त, तो वहाँ पे आपको क्या है मिल जाएगा आपको। ठीक है, देखने को चैनल का लोगो मिलेगा, वहाँ पे ज्वाइन होंगे। ऑलरेडी दोस्त पीडीएफ पड़ा है, लेटेस्ट का वीडियो मैं वहाँ पे अपडेट कर दूंगा, आप लोग वहाँ से अच्छी तरीके से देख सकते हैं। बात करते हैं दोस्त फैटी एसिड की। ठीक है, तो जो आपका वसी अम्ल होता है ये टू टाइप के, कौन कौन सा, पहला आपका संतृप्त, दूसरा असंतृप्त। संतृप्त का कौन कौन से, जैसे एसिटिक अम्ल, पामिटिक अम्ल, ठीक है, स्टीयरिक अम्ल, ये सभी क्या हैं, संतृप्त आपके वसी अम्ल हैं। असंतृप्त की बात करें तो लिनोलिक अम्ल, ठीक है, एरेकोनिक अम्ल, ठीक है। वसा का संग्रह आपका किसमें, एडिपोज ऊतक में होता है। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। वसा का संग्रह आपका किसमें होता है, एडिपोज ऊतक में होता है। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है दोस्त वो है सोर्स ऑफ फैट्स के बारे में बात करते हैं कि जो आपका वसा मिलता है ये कहाँ कहाँ से मिलता है, कौन कौन से इसके मुख्य स्रोत हैं। ठीक है, आगे दोस्त आने वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे जो आपके खनिज लवण है, सोर्स हैं। अभी तो इस वीडियो में मैं आपको जैसे आपका लोहा हो गया, कैल्शियम हो गया, ठीक है, आयोडीन हो गया, फास्फोरस हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, फ्लोरीन हो गया, तो इन सभी चीज़ों के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। साथ ही आपके जो वसा में घुलनशील विटामिन हैं जैसे vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K, ये सारी चीज़ों के बारे में मैं आपको डिटेल्स से बताऊंगा दोस्त आगे आने वाले वीडियो में। तो पहले हम बात कर लेते हैं दोस्त सोर्स ऑफ फैट्स के बारे में। ठीक है, तो सोर्स ऑफ फैट्स क्या हैं, घी, मक्खन, बादाम, पनीर, ठीक है, अंड योक, मांस, सोयाबीन आदि सभी में क्या है आपका वसा, वनस्पति तेल वसा के मुख्य स्रोत हैं। ठीक है, वसा की अल्पता से त्वचा सूखी हो जाती है, ठीक है। अगर आपके शरीर में वसा की कमी होगी तो त्वचा कैसी हो जाएगी, वो आपकी सूखी हो जाएगी। और वसा की कमी के कारण वसा में घुलनशील विटामिन्स में भी कमी आ जाती है, ठीक है। और इसके ज़्यादा होने से कौन सा रोग हो जाता है, मोटापा रोग से ग्रसित हो जाते हैं, ठीक है। गाय के दुग्ध में भी हमें वसा और लिपिड्स की मात्रा कम होती है। कोलेस्ट्रॉल के स्तर में वृद्धि से हृदय रोग उत्पन्न हो जाता है। और मधुमक्खियों से प्राप्त मोम भी हमारा क्या है, एक वसा है, ठीक है। नेक्स्ट अगला हमारा पॉइंट है दोस्त प्रोटीन, वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यानपूर्वक समझिएगा। प्रोटीन शब्द हमारा जे बर्जिलियस साहब ने 1930 ईस्वी में प्रतिपादित किया इस शब्द का। प्रोटीन आपका अमीनो अम्ल का एक बहुलक है। प्रोटीन आपका कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से बना होता है। कुछ प्रोटीन आपका गंधक, फार्मो, फास्फोरस और लौह में भी पाया जाता है, ठीक है। प्रोटीन में लगभग आपका 20 प्रकार के अमीनो अम्ल इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। ये आपका एक किसका, अमीनो एसिड का ही एक बहुलक है प्रोटीन। इसमें कौन-कौन से होते हैं, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सी, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से बना होता है। और इसमें कुछ और प्रोटीन में कैसे गंधक भी पाए जाते हैं, गंधक जैसे सल्फर, फास्फोरस, ठीक है, और लौह, ये सभी क्या हैं इसमें आपके प्रोटीन में पाए जाते हैं। लगभग 20 प्रकार के इसमें आपका अमीनो अम्ल पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट दोस्त हमारा कुछ आवश्यक इसमें प्रोटीन है जिसका हमें कार्य यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, नोट करिएगा दोस्त इसको। जैसे एंजाइम्स के बारे में बात करें तो ये हमारा क्या कार्य है, इसका जैव उत्प्रेरक का कार्य है, जैव रासायनिक अभिक्रियाओं में सहायक करना इसका किसका काम है, एंजाइम्स का काम है। हार्मोन्स के बारे में बात करते हैं तो हार्मोन्स क्या है, शरीर की क्रियाओं का वो आपका नियमन करता है, ठीक है। परिवहन के बारे में बात करते हैं, परिवहन प्रोटीन ये आपका हीमोग्लोबिन विभिन्न पदार्थों का परिवहन करता है। संरचनात्मक प्रोटीन क्या होता है, कोशिका एवं ऊतक का निर्माण करता है, जो आपका संरचनात्मक प्रोटीन होता है। रक्षात्मक प्रोटीन ये आपका संक्रमण से रक्षा करने में सहायक होता है। संकुचन प्रोटीन ये आपका पेशी संकुचन एवं चलन हेतु उत्तरदायी होता है। एग्जाम्पल के बारे में बात करते हैं दोस्त, मायोसिन, एक्टिन आदि, ठीक है। ये सभी क्या हैं, ये आपके प्रोटीन के नाम हैं, ठीक है। समझ में आ गया दोस्त, ये आपका क्या है, प्रोटीन है और उसके मुख्य वर्क हैं जो आपका मोस्ट वर्क इसका क्या है, जैसे एंजाइम का वर्क क्या होता है, हार्मोन्स का वर्क क्या होता है, ठीक है, रक्षात्मक प्रोटीन, संरचनात्मक प्रोटीन, संकुचन प्रोटीन, तो इन सभी का आपका क्या है यहाँ पे वर्क है कि इसका कार्य आपका क्या है। अगले हम दोस्त पॉइंट पे बारे में बात करते हैं, सोर्स ऑफ प्रोटीन्स के बारे में बात करते हैं तो प्रोटीन का जो मुख्य स्रोत है क्या है? दाल, मछली, अंडा, पत्तीदार सब्जियां, हरी सब्जियां, दूध, फल, सोयाबीन, मटर, सेम, पनीर, दही, ये सभी क्या हैं? मुख्य सोर्स हैं हमारे प्रोटीन के। ठीक है, प्रोटीन के कमी से बच्चों में कौन सा मैरेस्मस एवं क्वाशियोरकोर रोग उत्पन्न हो जाता है। कौन सा? क्वाशियोरकोर रोग उत्पन्न हो जाता है किसमें? बच्चों में। किसकी कमी से? प्रोटीन्स की कमी से। ठीक है, अगले दोस्त यहाँ पे बारे में बात करते हैं। अगला हमारा पॉइंट है मिनरल सॉल्ट्स। ठीक है, खनिज लवण के बारे में बात करते हैं। धातु, अधातु और उनके लवण, ये क्या है? हमारे खनिज लवण कहलाते हैं। खनिज लवण हमारे शरीर के लगभग 6.1% भाग में बनते हैं। ये आपके टू टाइप के होते हैं। कौन कौन सा? पहला आपका होता है बृहत पोषक, दूसरा होता है आपका सूक्ष्म मात्रिक। ठीक है, तो पहले के बारे में बात करते हैं। बृहत पोषक क्या होता है? तो इन तत्वों की शरीर में अधिक मात्रा की आवश्यकता होती है, जैसे कैल्शियम, फास्फोरस, पोटेशियम, गंधक, सोडियम, क्लोरीन, मैग्नीशियम, ये सभी क्या हैं, इनकी हमारे शरीर में बहुत ही ज़्यादा अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है। ठीक है, दूसरा हमारा सूक्ष्म मात्रिक होता है। इन तत्वों का बहुत ही कम हमें आवश्यकता होती है, जैसे आयोडीन की बात करें, फेरस की बात करें, कोबाल्ट के बारे में बात करें, फ्लोरीन, मोलिब्डेनम, सेलेनियम, ये सभी क्या है दोस्त, हमारे जो इसमें तत्व हैं, इनकी हमें शरीर में, हमारे शरीर में बहुत ही कम मात्रा होती है। ठीक है, बहुत ही कम मात्रा में आपका आवश्यकता होता है। जो सबसे ज़्यादा दोस्त यूज होता है हमारा कौन सा होता है, वो होता है हमें कैल्शियम की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है, फास्फोरस, पोटेशियम, गंधक, सोडियम, क्लोरीन और मैग्नीशियम, ये सारे तत्वों का हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। लोहे की कमी से हमारा कौन सा रोग होता है? रक्ताल्पता का रोग उत्पन्न हो जाता है। कैल्शियम एवं फास्फोरस की कमी से टिटेनी एवं रिकेट्स रोग उत्पन्न हो जाता है। आयोडीन की कमी से पता है दोस्त घेंघा रोग आपका उत्पन्न होता है। ठीक है, तो ये तो इस इम्पोर्टेंट चीज़ है। अगला हमारा लास्ट है सोर्स ऑफ मिनरल्स के बारे में बात करेंगे, यानी कि जो आपका तत्व है मैंने अभी आपको बताया था। ठीक है, सम इम्पोर्टेंस आपका मिनरल है यहाँ पे जो हमारा, जिसके बारे में हम आपको डिटेल्स से बताएंगे। तो जीव द्वारा खनिज लवण भोजन एवं पेय पदार्थों के रूप में प्राप्त किए जाते हैं और ये आपका दूध, अंडा, मांस, सब्जियां, नमक आदि में पाए जाते हैं। ये हमारे सोर्स ऑफ मिनरल्स हैं। ठीक है।
अगर हम इनके फंक्शंस के बारे में बात करें, सोर्स के बारे में, ठीक है, सम इम्पोर्टेंस मिनरल जैसे लोहे के बारे में बात करें तो हीमोग्लोबिन प्रोटीन के निर्माण में आपका सहायक होता है। हीमोग्लोबिन लाल रंग का रुधिर में पाए जाने वाला श्वसनी वर्णक होता है। यकृत, वृक्क, अंडा, अमरूद, बाजरा, रेगी, पालक आदि लौह के हमारे मुख्य स्रोत हैं, ठीक है, जिसमें एफ ई की मात्रा बहुत ही ज़्यादा पाया जाता है, जैसे अंडा में, अमरूद में, बाजरा में, रेगी में, पालक में, ठीक है। तो ये सभी क्या हैं हमारे मेन सोर्स हैं किसके, एफ ई के, ठीक है। और इसकी कमी से होने वाला रोग कौन सा होता है, रक्ताल्पता, ठीक है। इसी तरह दोस्त हम आपको नेक्स्ट वीडियो में अब बताएंगे, जैसे अभी हमने एफ ई कंप्लीट किया, फिर आयोडीन, फास्फोरस, सोडियम, ठीक है, पोटेशियम, फ्लोरीन, विटामिन्स के बारे में आप दोस्त यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा यहाँ पे जानकारी आप ले लीजिएगा, उसके बारे में हम बात करेंगे फिर उसके आगे विटामिन्स के बारे में, ठीक है, वसा में घुलनशील विटामिन्स के बारे में नेक्स्ट वीडियो आपको उसी से मिलेगा दोस्त रिलेटेड, ढेर सारी उसमें आपको विटामिन्स देखने को मिलेंगे, उससे उत्पन्न होने वाले रोग के बारे में जानेंगे, ठीक है, और ये किससे आपका मुख्य सोर्स क्या है
वो चीज़ें आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। आज के लिए दोस्त बस इतना ही, मिलेंगे दोस्त हम आपको नेक्स्ट क्लासेस में। आशा करते हैं दोस्त आज के इस वीडियो में जो भी हमने पॉइंट आपको कंप्लीट कराए बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया है। वीडियो को दोस्त ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि और भी स्टूडेंट के पास पहुंच सके। Thank you so much.